नमस्कार, जय हिंद विद्यार्थियों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel knowledge point PCM में। आज के इस वीडियो में हम आपको प्रश्नावली छः पॉइंट पाँच का सारी क्वेश्चन को एंड कर देंगे, तो बने रहिएगा, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा साथियों। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इक्कीस से पच्चीस तक के प्रश्नों का हल किया जाएगा, तो ध्यानपूर्वक वीडियो को देखिएगा। तो सबसे पहले प्रश्न में कहा गया है, एक त्रिभुज A B C A B C त्रिभुज है जिसका कोण सी समकोण है तथा भुजाओं सी ए और सी बी को क्रमशः बिंदु पी तथा बिंदु पी तथा दो अनुपाते बिंदु पी तथा क्यू, इस प्रकार से यहाँ पर लिखा है, पी तथा क्यू दो दो अनुपाते एक के अनुपात में विभाजित करते हैं। तो सिद्ध कीजिए कि पहला प्रश्न है स्टूडेंट, ये आपका पहला प्रश्न है, नौ ए क्यू स्क्वायर बराबर नौ A C square plus four B C square. तो सबसे पहले मैं प्रश्न के अनुसार ये फिगर बना लिया हूँ स्टूडेंट। अब इसमें हमारा जो पहला प्रश्न है हम इसको हल करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम क्या लिखते हैं, पहले थोड़ा बहुत जो प्रश्न में दिया गया है उसको लिख लेते हैं। तो पहला प्रश्न हम लोग हल करेंगे, ध्यान दीजिएगा, पहला प्रश्न हम लोग हल करेंगे। तो सबसे पहले लिख लेते हैं त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी स्टूडेंट एक क्या है, एक समकोण त्रिभुज है, एक एक समकोण त्रिभुज है, इस प्रकार से हमने लिख लिया। उसके बाद इसमें कोण सी क्या है, नब्बे अंश है, तो कोण सी बराबर हमने नब्बे अंश कर लिया, यानी कोण सी समकोण है, तो यानी यहाँ पर समकोण है तो मैंने नब्बे अंश लिख लिया है। अब उसके बाद अनुपात दिया गया है, भुजाओं का उसमें अनुपात दिया गया है, तो अनुपात मैं लिख लेता हूँ। अनुपात बराबर कितना स्टूडेंट, दो अनुपात एक, इस प्रकार से अनुपात दिया गया तो मैंने अनुपात भी लिख लिया। अब जो सिद्ध करना है उसको लिख लेते हैं। तो ये चीज़ हमें सिद्ध करना है, मैंने लिख लिया कि नौ ए क्यू स्क्वायर इक्वल नौ A C square plus four B C square, इस प्रकार से हमने स्टूडेंट इसको लिख लिया है। तो हमें इस प्रश्न में स्टूडेंट सिद्ध करना है नौ ए क्यू स्क्वायर बराबर नौ A C square plus four B C square. अब देखिए इसे सिद्ध करने के लिए सबसे पहले देखिए ये किस त्रिभुज के अंतर्गत आता है, तो ए क्यू और ए सी, देखिए ए क्यू और ए सी यानी कि इस त्रिभुज के अंतर्गत ये दोनों भुजाएं आती हैं। तो ये चीज़ सिद्ध करने के लिए हम त्रिभुज ले लेते हैं, त्रिभुज ए क्यू सी में, ए क्यू सी में, तो यहाँ पर लगा देते हैं त्रिभुज ए क्यू सी में पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय से इस प्रकार इसमें हम पाइथागोरस प्रमेय लगा देते हैं स्टूडेंट। इसमें जब हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो देखिएगा यहाँ पर ए क्यू हमारा कर्ण हो जाएगा, तो ए क्यू का स्क्वायर बराबर स्टूडेंट और हमारा क्यू सी जो है लंब हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं तो क्यू सी हमारा लंब हो जाएगा तो क्यू सी का स्क्वायर प्लस उसके बाद आधार आपका ए सी हो जाएगा तो ए सी का स्क्वायर। इस प्रकार हमने लिख लिया है स्टूडेंट। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसकी मान को ला करके इसमें रखते हैं। तो देखिए student, A Q square is equals यहाँ पर हो जाएगा क्यू सी जो है आपका, देखिएगा क्यू सी यहाँ पर देखिए, इसको अगर हम जोड़ते हैं तो देखिए इतना हिस्सा हमारा दो है और इतना हमारा हमारा हिस्सा एक है, तो इसको और इसको हम जोड़ते हैं तो ये हमारा तीन हो जाता है स्टूडेंट। तो अगर हम देखिए, और ये पूरा हिस्सा हमारा बी सी है, तो अगर बी सी में देखिए स्टूडेंट, बी सी में हम दो से गुणा कर दें, बी सी में अगर हम दो से गुणा कर दें और तीन से भाग कर दें, तो यानी कि हमारा ये क्यू सी का मान निकल, देखिए यहाँ पर दो बी सी में दो से गुणा कर दें और तीन से भाग कर दें तो हमारा ये क्यू सी यानी इतना हिस्सा निकल जाएगा कट करके स्टूडेंट। और इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देंगे, प्लस प्लस में आपका इधर ए सी स्क्वायर है तो ए सी स्क्वायर लिख दीजिए। उसके बाद बराबर ये हो जाएगा ए क्यू स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा दो दुनिया चार और ये हो जाएगा तीन त्रिक्का नौ। उसके बाद बी सी स्क्वायर है तो B C square plus plus A C square है तो ए सी स्क्वायर कर दीजिए। उसके बाद स्टूडेंट यहाँ से देखिए इसके नीचे कुछ नहीं तो मैं बटा एक कर सकता हूँ, तो बटा एक करूँगा तो नौ और एक का एलसीएम ले लूँगा। तो अब मैं इसका अगर यहाँ पर स्टूडेंट जो है एलसीएम ले लेता हूँ तो इधर ए क्यू स्क्वायर बराबर ये पूरा नौ से इसका एलसीएम हो जाएगा और एलसीएम लेने के बाद यहाँ पर आ जाएगा फोर बी सी स्क्वायर, उसके बाद प्लस यहाँ पर आ जाएगा आपका स्टूडेंट और यहाँ पर आपका आ जाएगा नौ ए सी स्क्वायर, तो नौ का इसमें गुणा हो जाएगा तो ये हो जाएगा नौ ए सी स्क्वायर। अब उसका हम क्या कर देते हैं, यहाँ पर तिरछा गुणा कर देते हैं तो ये हो जाएगा नौ ए क्यू स्क्वायर बराबर में नौ ए सी स्क्वायर को मैं पहले लिख लेता हूँ, नौ A C square plus four B C square. तो हमें इस प्रश्न में यही हल करना था स्टूडेंट। आशा करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रश्न का हल समझ गए होंगे। तो ये रहा इस प्रश्न का हल। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पे साथियों। इसमें ये पहला प्रश्न था, इसमें तीन प्रश्न दिया गया है। देखिए नौ ए की स्क्वायर बराबर नौ A C square plus four B C square, यही आपका सिद्ध होके आ चुका है। अब हम लोग दूसरा प्रश्न हल करते हैं, तो ध्यानपूर्वक समझिएगा। तो अब हम लोग दूसरा प्रश्न हल करेंगे। देखिए तो देखिए बी नौ बी पी स्क्वायर बराबर नौ B C square plus four A C square लाना है। तो देखिए बी पी और बी सी देखिए किस त्रिभुज में आता है। बी पी बी पी आपका इस वाले त्रिभुज में आता है। देखिए ये वाला त्रिभुज बी पी और student B C, B P और बी सी, तो बी सी आपका यही त्रिभुज आता है। देखिए ये वाला त्रिभुज लेते हैं तो इसमें आ जाता है। तो अब हम लोग लगा देते हैं त्रिभुज बी पी सी में, त्रिभुज बी पी सी में। तो अब की बार हम लोग ये त्रिभुज लेते हैं, त्रिभुज बी पी सी में, इसमें भी लगा देते हैं पाइथागोरस प्रमेय, पाइथागोरस प्रमेय से। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है स्टूडेंट? कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर धन आधार स्क्वायर। तो यहाँ पर आपका देखिए बी आपका जो यहाँ पर जो है स्टूडेंट देखिए बी बी पी आपका कर्ण हो जाता है, ये बी पी भुजा आपकी कर्ण हो जाती है और बी सी भुजा आपकी लंब हो जाती है और पी सी भुजा आपकी आधार हो जाती है, पी सी या सी पी कह सकते हैं। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, लिख देता हूँ स्टूडेंट बी पी का स्क्वायर बराबर में आपका हो जाएगा बी सी का स्क्वायर, बी सी लंब हो जाएगा प्लस सी पी का स्क्वायर, सी पी आपका आधार हो जाएगा। अब उसके बाद यहाँ पर क्या करता हूँ देखिएगा आप लोग, तो बी पी, बी पी का स्क्वायर बराबर यहाँ पर हो जाएगा आपका बी सी का स्क्वायर प्लस देखिए स्टूडेंट सी पी जो है आप देख लीजिएगा यहाँ पर जो इस फिगर में सी पी है, देखिए सी पी का मान दो है, तो यानी दो, दो बट्टे यहाँ पर हम लिख देते हैं तीन, तो यानी दो बटे तीन, तो दो बटे तीन। और अगर मैं, अगर मैं स्टूडेंट यहाँ पर जो है ए सी में दो से भाग कर दूँ, ए सी ये पूरा भुजा ए सी है, तो यानी दो एक तीन हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए अगर टू ए सी में तीन से भाग कर देंगे तो डिवाइड होकर आपका सी पी का मान निकल हो निकल जाएगा। तो यहाँ पर इसका भी स्क्वायर कर दीजिएगा उसके जगह पे लिख करके। अब उसके बाद इसको हल करते हैं तो बी पी का स्क्वायर बराबर यह आ जाएगा आपका बी सी का स्क्वायर प्लस दो दूना यह चार हो जाएगा और यहाँ पर तीन त्रिक का नौ ए सी का स्क्वायर हो जाएगा आपका। इसके नीचे कुछ नहीं बटा एक कर देते हैं तो यहाँ पर यह हो जाएगा स्टूडेंट बी पी का स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा पूरा एलसीएम नौ आपका हो जाएगा। और यहाँ से स्टूडेंट जो है जब आप जो है इसे गुणा करेंगे इसमें तो ये हो जाएगा नौ बी सी स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका नौ बी सी स्क्वायर, उसके बाद प्लस यहाँ से तो एलसीएम में वही रहेगा फोर ए सी स्क्वायर। इस प्रकार अब हम इसका तिरछा गुणा कर देते हैं बटा एक करके, तो यहाँ से आपका स्टूडेंट देखिए ये हो जाएगा नौ का गुणा बी पी में हो जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा नौ बी पी का स्क्वायर, उसके बाद बराबर में नौ का बी सी का स्क्वायर प्लस फोर ए सी का स्क्वायर, ये आपका निकल कर आ जाता है। तो आशा करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रश्न का हल समझ गए होंगे। अब देखते हैं हम लोग को क्या सिद्ध करना था। तो देखिए नौ बी पी का स्क्वायर प्लस नौ बी सी का square plus four B C square, तो यही हमें इस प्रश्न में हल करना था। आशा करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रश्न का हल भी समझ गए होंगे। तो यह रहा दूसरा प्रश्न स्टूडेंट। अब देखिए तीसरा प्रश्न हल करना है, तो तीसरे प्रश्न के लिए तीसरे प्रश्न में नौ A Q square plus B P square बराबर तेरह ए बी स्क्वायर लाना है। तो चलिए अब हम लोग इस प्रश्न को भी हल कर लेते हैं। तो स्टूडेंट इस तीसरे प्रश्न को हल करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर जो आपका आंसर आया है बस इसी की सहायता से हल हो जाएगा। इसको मान लेते हैं समीकरण एक और इसको मान लेते हैं समीकरण दो। अब इसी दोनों समीकरण को हम क्या कर देते हैं स्टूडेंट, जोड़ देते हैं। तो इसी दोनों समीकरण को अगर हम जोड़ देते हैं तो हमारा हल निकल जाएगा। तो चलिए समीकरण एक और दो को जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर समीकरण एक और दो को जोड़ दीजिए। तो समीकरण एक का एक पक्ष आपका था नौ नौ ए क्यू स्क्वायर था और प्लस दूसरे समीकरण का एक पक्ष था नौ बी पी स्क्वायर, तो मैंने इसको जोड़ दिया। अब बराबर में दूसरे पक्ष वाले को जोड़ते हैं तो नौ ए सी स्क्वायर था, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, नौ A C square plus four B C square ये था। उसके बाद प्लस प्लस में स्टूडेंट आपका जो है दूसरे वाले का पक्ष था नौ बी सी स्क्वायर, नौ बी सी स्क्वायर था प्लस में फोर ए सी स्क्वायर था, तो four A C four A C square कर देते हैं। अब उसके बाद स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या करना है, इधर आपका यही रहेगा, नौ यहाँ से दोनों तरफ कॉमन कर लेते हैं तो अंदर हो जाएगा A Q square plus B P का स्क्वायर। उसके बाद बराबर इधर देखिए नौ ए सी स्क्वायर चार ए सी स्क्वायर, तो स्टूडेंट ये नौ चार तेरह ए सी स्क्वायर हो जाएगा, तेरह ए सी स्क्वायर प्लस उसके बाद इधर आपका जो हो जाएगा बी सी आपका देखिए नौ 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 बी सी स्क्वायर चार बी सी स्क्वायर, तो नौ चार तेरह बी सी स्क्वायर आपका इधर बी सी स्क्वायर हो जाएगा, आपका ये प्राप्त हो जाता है। अब आप ध्यानपूर्वक यहाँ पर ये समझिएगा स्टूडेंट, यहाँ इधर भी तेरह है तो यहाँ पे भी तेरह तेरह कॉमन हो जाएगा, तो ये आ जाएगा इधर नौ ए क्यू का स्क्वायर प्लस बी पी का स्क्वायर बराबर में तेरह यहाँ से कॉमन हो जाएगा, तो A C square plus B C square ये आपका प्राप्त हो जाता है। अब यहाँ पर आप ये देखिए कि त्रिभुज ए बी सी जो आपका फिगर था, देखिए त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में इसमें ए बी हमारा कर्ण है, तो ए बी कर्ण का स्क्वायर बराबर अगर हम इस त्रिभुज में लगा दूं त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय, तो ए बी हमारा कर्ण हो जाएगा, तो ए बी का स्क्वायर बराबर स्टूडेंट, और उसके बाद बी सी हमारा लंब हो जाता है, तो बी सी का स्क्वायर प्लस आधार हमारा ए सी हो जाता है, तो ये हो जाएगा ए सी का स्क्वायर। अब आप देखिए यहाँ पर इसको आगे पीछे भी लिख सकते हैं, तो ए बी का स्क्वायर बराबर ए सी स्क्वायर को पहले लिख दीजिए प्लस बी सी स्क्वायर को बाद में लिख दीजिए। अब उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टूडेंट कि इधर आपका जो लिखा है वही रहने दीजिए, नौ ए की स्क्वायर प्लस बी पी का स्क्वायर बराबर में इधर जो है आपका हो जाएगा तेरह ए सी स्क्वायर, देखिए A C square plus B C square इसके बराबर ए बी स्क्वायर है, तो यहाँ पर आप ए बी स्क्वायर लिख सकते हैं, ए ए बी स्क्वायर। तो स्टूडेंट यही इस प्रश्न में हल करना था। आशा करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रश्न का हल समझ गए होंगे। तो अगर आप अब इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। ये रहा तीसरा प्रश्न का हल, और बाकी आप यहाँ से पहला दूसरा तो देख ही सकते हैं। तो अब हम लोग चलते हैं प्रश्न संख्या 22 पे।
तो इस प्रश्न में कहा गया है, किसी समबाहु त्रिभुज में सिद्ध कीजिए कि उसकी एक भुजा के वर्ग का तिगुना उसके एक शीर्ष लंब के वर्ग के चार गुने के बराबर होता है। स्टूडेंट, यानी इस प्रश्न में ये कहा है सिद्ध करने के लिए कि यहाँ पर ये जो समबाहु त्रिभुज है, इसकी एक भुजा का वर्ग, इसका जो शीर्ष लंब है ये तिगुने के बराबर होता है। तो चलिए अब हम लोग इस प्रश्न को हल कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर स्टूडेंट ये आपका ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है, यहाँ पर लिख लेते हैं, और समबाहु त्रिभुज है तो इसकी सभी भुजाओं का मान बराबर होगा। तो यहाँ पर इतना हम लिख लेते हैं। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। अब इसमें सभी भुजाएं आपस में बराबर है तो मैंने बराबर कर दिया। अब उसके बाद इसमें दो कोण भी बराबर हैं इस चित्र में, देखिएगा कौन कौन से कोण बराबर हैं। आपका एक कोण ए डी सी, कोण A D B, A D C नहीं A D B, A D B देखिए ए डी बी, यानी यहाँ पर ये जो कोण बनता है ये कोण बराबर है दूसरे त्रिभुज के कोण के, कोण ए डी सी के, A D, A D C के इस वाले कोण के बराबर है, यानी दोनों कोण नब्बे अंश हैं तो यहाँ पर मैं नब्बे अंश कर देता हूँ। उसके बाद स्टूडेंट आगे देखिएगा आप सभी लोग, अब इस प्रश्न में हम दो चीज़ बराबर दिखा दिए हैं तो यानी कि त्रिभुज समबाहु हो गया। तो अगर मैं इस त्रिभुज में त्रिभुज ए डी बी ले लूँ, एक त्रिभुज A D B, A D B, तो हमारा प्रश्न सिद्ध हो जाता है। तो देखिए त्रिभुज ए डी बी में पाइथागोरस प्रमेय से, तो इस त्रिभुज में अगर मैं पाइथागोरस प्रमेय लगा दूं तो हमारा प्रश्न सिद्ध हो जाता है। तो देखिएगा ये भी हमारा कर्ण हो जाता है, तो यहाँ पर हो जाएगा ए बी का स्क्वायर, उसके बाद बराबर में स्टूडेंट ए डी आपका लंब हो जाता है, तो ए डी आपका लंब है तो ए डी का स्क्वायर, उसके बाद प्लस बी डी आपका आधार हो जाता है, तो यहाँ पर हो जाएगा बी डी का स्क्वायर। इस प्रकार से ये प्रश्न हो जाता है। अब यहाँ पर स्टूडेंट ए बी जो है देखिए ए बी जो कर्ण हमारा है ये माना गया है, तो इसकी भुजा को ये माना गया तो ए का स्क्वायर बराबर, और उसके बाद ए डी जो है स्टूडेंट हमने इसको यक्स मान रखा है, तो यक्स का स्क्वायर हो जाएगा इधर। इतनी बात आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद बराबर में प्लस यहाँ पर बी डी जो है आपका देखिए ये पूरा भुजा एक्स है, पूरा भुजा ए है, तो यानी ये भुजा आधा हो गया, तो ये हो जाएगा ए बाई टू। तो मैं बी डी के जगह पे लिख सकता हूँ ए बाई टू, और स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देता हूँ। उसके बाद अब इधर आ जाएगा ए का स्क्वायर बराबर यक्स का स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा ए स्क्वायर बटे चार, दो दूनी या चार हो जाएगा। उसके बाद बराबर हो जाएगा इधर ए स्क्वायर बराबर, इसके नीचे कुछ नहीं बटा एक कर सकता हूँ, तो ये हो जाएगा नीचे चार, नीचे आपका चार आ जाएगा, और उसके बाद में ऊपर स्टूडेंट आपका फोर का गुणा हो जाएगा, तो इसमें फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फोर एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर ए स्क्वायर हो जाएगा, तो ए स्क्वायर कर देता हूँ। अब उसके बाद इसका गुणा इसमें हो जाता है स्टूडेंट, तो तिरछा गुणा कर देते हैं बटा एक करके, तो ये हो जाएगा स्टूडेंट फोर ए स्क्वायर बराबर फोर एक्स स्क्वायर प्लस ये स्क्वायर है तो ये स्क्वायर। उसके बाद four a square, a square इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में, और इधर आपका फोर एक्स स्क्वायर बच जाता है। फोर ए स्क्वायर में इसकी एक स्क्वायर घटा देंगे तो आपका यहाँ आ जाएगा थ्री ए स्क्वायर, उसके बाद बराबर में स्टूडेंट यहाँ पर आ जाएगा फोर एक्स स्क्वायर। तो three a square is equal four x square, यानी यहाँ पर थ्री ए स्क्वायर हमारे एक भुजा का वर्ग का तिगुना है और यहाँ पर एक्स फोर एक्स स्क्वायर हमारा शीर्ष लंब का चार गुना है। देखिए तो यानी इस प्रश्न में हमें यही प्रश्न, यही चीज़ हल करना था। आशा करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रश्न का हल समझ गए होंगे। तो लास्ट में आप लिख देंगे यही सिद्ध करना था, यही सिद्ध करना था। तो स्टूडेंट कैसा रहा वीडियो, अच्छा लगा तो चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट प्रश्न पे। तो स्टूडेंट ये रहा प्रश्न संख्या तेईस, इसमें कहा गया है ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसका कोण बी समकोण है, जिसका कोण बी समकोण है। यदि भुजाओं ए सी और ए बी पर क्रमशः समरूप त्रिभुजों ए सी डी और ए बी ई बनाई गई हैं तो ए बी ई और ए सी डी, त्रिभुज ए सी डी, त्रिभुज ए बी ई और त्रिभुज ए सी डी के क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो चलिए अब हम सभी लोग इस प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, त्रिभुज ए, त्रिभुज को समरूप दिखा, हम दिखा देते हैं त्रिभुज ए सी डी, ए सी डी समरूप है त्रिभुज ए बी ई के, इस त्रिभुज के समरूप हो जाता है। तो जब ये त्रिभुज समरूप है तो इनकी संगत भुजाओं का अनुपात आपस में बराबर होगा, यानी ए बी बटे ए सी, ए बी बटे ए सी बराबर बी ई बटे सी डी, उसके बाद बराबर में ए ई बटे ए डी, ए ई बटे ए डी, इनके अनुपात जो है आपस में बराबर हो जाएंगे क्योंकि समरूप त्रिभुज की भुजाएं समानुपातिक होती हैं। अब उसके बाद हम यहाँ पर कह सकते हैं ए बी हमारा बी सी के बराबर होगा। देखिए ए बी भुजा, ए बी भुजा बी सी के बराबर होगा, तो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, चूँकि ए बी बराबर है बी सी, क्योंकि ये स्टूडेंट, क्योंकि ये त्रिभुज समद्विबाहु है, यहाँ पर त्रिभुज कहा गया है समद्विबाहु त्रिभुज है, तो ए बी भुजा बी सी के बराबर हो जाएगा क्योंकि दो भुजा आपस में बराबर हो जाएंगी। उसके बाद अब यहाँ पर हम एक त्रिभुज लेते हैं त्रिभुज ए बी सी, तो त्रिभुज ए बी सी में, ए बी सी में लगा देते हैं पाइथागोरस प्रमेय।
गोरस प्रमेय से। तो त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय लगाते हैं स्टूडेंट। तो ए सी भुजा हमारा कर्ण है, देखिएगा ए सी भुजा हमारा कर्ण है, तो ये हो जाएगा ए सी का स्क्वायर बराबर में बी सी आपका लंब है तो बी सी का स्क्वायर, उसके बाद प्लस ए बी आपका आधार है तो ए बी का स्क्वायर हो जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका ए बी का स्क्वायर। उसके बाद स्टूडेंट अब यहाँ पर हमें क्या करना है, चूँकि ए बी बी सी के बराबर है तो मैं बी सी की जगह पे ए बी लिख सकता हूँ, तो ए सी का स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा, बी सी की जगह पे ए बी ए बी लिख देता हूँ, तो ये हो जाएगा स्टूडेंट ए बी का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर। उसके बाद फिर ए सी का स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा टू ए बी का स्क्वायर, और इधर से स्क्वायर हटाएंगे तो इधर रूट लग जाएगा, तो ए सी का स्क्वायर बराबर ये हो जाएगा अंडर रूट में टू ए बी स्क्वायर, और इधर स्क्वायर हटेगा तो इसका रूट भी हट जाएगा, तो इधर आ जाएगा under root two, under root two और ए बी का स्क्वायर हट जाएगा तो ए बी आ जाएगा। अब हमें क्षेत्रफलों का अनुपात निकालना है स्टूडेंट, तो क्षेत्रफलों का अनुपात देखिए किस किस के त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात निकालेंगे, तो ध्यानपूर्वक समझिएगा। तो आपको पता है कि त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात बराबर होता है संगत भुजाओं के अनुपात का स्क्वायर। मैंने ये फार्मूला होता है, मैंने फार्मूला लगा दिया कि त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात बराबर संगत भुजाओं का अनुपात का स्क्वायर। अब इसमें क्या करते हैं, जो त्रिभुज जो संगत त्रिभुज है उनका क्षेत्रफल लगाते हैं। तो त्रिभुज देखिए, त्रिभुज ए बी ई का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए बी ई का क्षेत्रफल, तो यहाँ से लिखेंगे त्रिभुज ए बी का क्षेत्रफल, ए बी ई का क्षेत्रफल, उसके बाद में बटे में स्टूडेंट त्रिभुज ए सी डी का क्षेत्रफल, ए सी डी का क्षेत्रफल, यहाँ पर ए सी डी कहाँ देखिए, ए सी डी का क्षेत्रफल, और इसमें हमारा ए सी का मान जो आया है स्टूडेंट ये under root two A B आया है, under root two A B आया है, ए सी का मान जो आया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ए सी बराबर under root two A B आया है। बराबर संगत भुजाएं जो रखी जाएंगी तो ए बी बटे ए सी, ए बी बटे ए सी, और इसका वर्ग होता है तो वर्ग लगा देंगे। ए बी देखिए, ए बी ये है और ए सी ये है आपका। देखिए इस त्रिभुज के लिए ये समानुपातिक भुजा है तो ए बी बटे ए सी। देखिए इस त्रिभुज, इस त्रिभुज का हमने लिया है ए सी डी का, त्रिभुज ए सी डी का हमने ए सी भुजा लिया है <clears throat> और त्रिभुज ए बी ई का हमने ए बी भुजा लिया है। तो यहाँ पर ए बी बटे ए सी का स्क्वायर। अब इसमें मान ला करके रखते हैं तो बराबर ए बी का मान कितना है स्टूडेंट, ए बी का मान देखिए ए बी ही रहेगा, ए बी का मान ए बी ही रहेगा बटे स्क्वायर है तो स्क्वायर, और ए सी का मान आपका देखिए under root two A B आया है, तो यहाँ से under root two A B A B का स्क्वायर हो जाएगा। एक मिनट ऐसा कीजिए, पूरे का स्क्वायर कर दीजिए, पूरे का स्क्वायर, ए बी से ए बी कट जाएगा तो यहाँ पर आपका कोई केवल एक बचा, स्क्वायर लगा दीजिए, तो यहाँ पर आपका केवल एक बचा और नीचे अंडर रूट टू, और इस, इसका भी स्क्वायर कर देंगे तो दो यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ से अब आप लिख सकते हैं, अब अगर अनुपात आप देखते हैं तो अनुपात बराबर आ जाएगा एक अनुपात दो। तो यही इस प्रश्न का हल हो जाता है। आशा करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रश्न का हल समझ गए होंगे। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। मैं आप सभी को इस प्रश्न का हल दिखा देता हूँ। तो स्टूडेंट ये रहा इस प्रश्न का हल, यहाँ से आप देख सकते हैं ये पूरा है इस प्रश्न का हल स्टूडेंट। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। चलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट प्रश्न पे। तो स्टूडेंट ये रहा प्रश्न संख्या चौबीस। इस प्रश्न में कहा गया है समकोण त्रिभुज एबीसी का कोण ये समकोण है। उसके बाद यदि समकोण की दोनों भुजाओं की लंबाई क्रमशः छः सेमी और आठ सेमी है तो त्रिभुज के अंतःवृत्त की त्रिज्याएं ज्ञात कीजिए। इस प्रश्न के अनुसार यहाँ पर देखिए एबीसी हमारा एक समकोण त्रिभुज है, इसमें कोण ये समकोण है, यहाँ पर यहाँ वाला कोण ये समकोण है आपका। अब आपको क्या करना है स्टूडेंट, यहाँ पर जो है आपका इसके अंदर एक अंतःवृत्त बना है, तो इस अंतःवृत्त की त्रिज्याएं हमें ज्ञात करना है, इस अंतःवृत्त की त्रिज्या हमको निकालना है। तो चलिए अब हम सभी लोग इस प्रश्न को हल कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो चीज़ दिया गया है मैं उसको लिख लेता हूँ, देखिएगा। इस त्रिभुज में ए बी बराबर छः सेंटीमीटर है, छः सेमी दिया गया है। उसके बाद ए सी बराबर आपका आठ सेंटीमीटर दिया गया है, आठ सेमी दिया गया है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले इसका भी भुजा निकालना पड़ेगा। जब हमारी तीनों भुजा ज्ञात हो जाएगी तो हमारा स्टूडेंट आराम के साथ में जो है त्रिज्या निकल जाएगा। तो अब हम क्या करते हैं, इस त्रिभुज ए बी सी में लगा देते हैं पाइथागोरस प्रमेय। तो त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से तो इसमें स्टूडेंट हमारा देखिए बी सी भुजा कर्ण हो जाता है, तो ये हो जाएगा बी सी का स्क्वायर बराबर में ए बी हमारा लंब हो जाता, ए बी हमारा आधार हो जाता है, तो ए बी का स्क्वायर प्लस ए सी हमारा स्टूडेंट लंब हो जाता है, तो ए सी का स्क्वायर आगे पीछे लिख सकते हैं लंब स्क्वायर धन आधार स्क्वायर। अब इसमें जो मान दिया गया उसको लाकर रखते हैं, तो बी सी का स्क्वायर बराबर ए बी का मान आपका छः है तो छः का स्क्वायर प्लस ए सी का मान आपका आठ है तो आठ का स्क्वायर।
तो यहाँ से आ जाएगा बी सी का स्क्वायर बराबर छः छः छत्तीस प्लस आठ अठाए चौंसठ हो जाएगा। उसके बाद स्टूडेंट बी सी का स्क्वायर बराबर छत्तीस और चौंसठ को अगर आप जोड़ लेते हैं तो आपका सौ हो जाता है। उसके बाद इधर से स्क्वायर हटा देते हैं तो इधर अंडर रूट लग जाएगा। तो बी सी बराबर स्टूडेंट यहाँ पर सौ का वर्गमूल दस निकल कर आ जाएगा। इस प्रकार बी सी का मान स्टूडेंट जो आपका आया है ये दस सेंटीमीटर आ गया। इस प्रकार इसका भी मान पता हो गया। अब आप त्रिज्याएं निकाल सकते हैं। तो देखिए त्रिज्याएं कैसे आपको निकालना है, ध्यानपूर्वक समझिएगा। देखिएगा हमारे जो है स्टूडेंट इस त्रिभुज ए बी सी के अंदर कई त्रिभुज बन रहे हैं, इस त्रिभुज ए बी सी के अंदर कई त्रिभुज बन रहे हैं, तो यानी ये हमारा बड़ा वाला त्रिभुज हो गया। तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर, यहाँ पर देखिएगा आप सभी लोग, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर में, अब इसके अंदर जितने त्रिभुज बन रहे हैं हम सभी का क्षेत्रफल लिख लेते हैं। तो देखिए कितना त्रिभुज बन रहा है। नंबर एक हमारा ओ ए बी बन रहा है। देखिए ओ, यहाँ पर हमारा ये मध्य बिंदु ओ, ओ ए बी, तो त्रिभुज ओ, देखिए ओ और ये आपका कहाँ ओ, ओ ए बी में, तो ओ ए बी में देखिए ओ ए बी में यानी ये त्रिभुज बन रहा है। देखिए ओ ये बी में इस प्रकार ये त्रिभुज बन रहा है। तो ओ ए बी का क्षेत्रफल, त्रिभुज ओ ए बी का क्षेत्रफल, उसके बाद प्लस और कौन सा त्रिभुज बन रहा है, त्रिभुज ओ बी सी बन रहा है। देखिए त्रिभुज O B C, O B C ये त्रिभुज, ओ बी सी ये वाला त्रिभुज, तो त्रिभुज ओ बी सी का क्षेत्रफल, ओ बी सी का क्षेत्रफल, उसके बाद प्लस एक त्रिभुज और बन रहा है त्रिभुज एस ए सी ओ का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज हमारा एक ए सी ओ, ए देखिए यहाँ पर ए ए सी ओ का क्षेत्रफल, तो यहाँ पर ए सी ओ का क्षेत्रफल कर देते हैं, प्लस त्रिभुज ए सी ओ का क्षेत्रफल ये हो जाएगा। अब इसमें हम सभी के क्षेत्रफल का मान रखते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखिएगा त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटे दो आधार गुणे लंब। तो यहाँ पर सब सबका उसी प्रकार से मान रखना है। देखिएगा एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई या आधार गुणे लंब, तो एक बटे एक बटे दो ए बी, यहाँ पर लंब देखिए, तो यहाँ पर ए सी देखिए ए सी हमारा लंब है, तो ए सी गुणे ए बी आपका आधार है, तो यहाँ पर ए बी हो जाएगा। उसके बाद बराबर ओ ए बी त्रिभुज ओ ओ ए बी का क्षेत्रफल, तो त्रिभुज ओ ए बी कहाँ पर है आप देख सकते हैं, ओ ए बी, ओ ए बी इसमें इसमें हमारा लंब जो है स्टूडेंट क्या हो जाता है देखिएगा, तो यहाँ पर हमारा, तो यहाँ पर देखिए इनकी त्रिज्याएं हमने अलग अलग आर मान लिया है, अलग अलग त्रिज्या इनकी आर आर मान लिया है हमने। तो यहाँ पर, यहाँ पर भी हो जाएगा एक बटे दो ओ ए बी का क्षेत्रफल एक बटे दो, और उसके बाद ए बी यहाँ पर देखिए इस त्रिभुज में ओ ए बी में ए बी हमारा स्टूडेंट आधार हो जाता है और ओ ए हमारा लंब हो जाता है। तो ए बी गुणे और यहाँ पर ये लंब आपका आर हो जाता है त्रिज्या। उसके बाद प्लस त्रिभुज ओ बी सी का क्षेत्रफल, तो ओ बी सी वाले में स्टूडेंट एक बटे दो इसमें लगाएंगे, एक बटे दो आधार गुणे लंब इसमें भी लगाएंगे, तो बी सी आपका स्टूडेंट जो है देखिए बी सी आपका आधार हो जाता है। देखिए इसमें जो है आपका ओ बी सी, तो इसमें ओ बी सी जो है देखिए आप सभी लोग स्टूडेंट इसमें जो है आपका देखिएगा यहाँ पर ए सी आपका, तो इसमें आपका देखिए ये बी सी आपका जो है ये लंब हो जाता है, तो बी सी गुणे और त्रिज्या या आपकी आधार बन जाती है, क्योंकि इसमें दो त्रिभुज एक प्रकार से बन रहा है, तो यहाँ पर आर हो जाएगा प्लस ए सी ओ का क्षेत्रफल। तो ए सी ओ, ए सी ओ वाले में देखिए त्रिभुज ए सी ओ कहाँ बन रहा है, ए सी ओ, ए उसके बाद सी ओ, ये वाला त्रिभुज, ये वाला त्रिभुज आपकी बात हो रही है। तो इसमें आपका देखिएगा एक बटे दो गुणे ए सी, ए सी आपका यहाँ पर देखिए ए सी भुजा आपका लंब हो जाता है और ओ, ओ ए आपका आधार हो जाता है, यानी त्रिज्या आपकी आधार हो जाती है। तो यहाँ पर गुणे आर कर देते हैं। इस प्रकार अब इस इन सब का मान ला करके हम रखते हैं। तो देखिएगा आप सभी लोग एक बटे दो और उसके बाद ए सी का मान आप देखिए इस स्टूडेंट चित्र में ए सी का मान आपका आठ है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आठ गुणे ए बी का मान आपका छः है, तो यहाँ पर छः हो जाएगा बराबर एक बटे दो, एक बटे दो सब में है तो मैं कॉमन कर लेता हूँ। उसके बाद अंदर ए बी, ए बी का मान आप देख सकते हैं, ए बी का मान छः है, तो यहाँ से छः आर हो जाएगा plus B C, B C का मान आप देख लीजिए स्टूडेंट, बी सी का मान आपका दस है, यहाँ पर देख सकते हैं ये रहा बी सी का मान, तो बी सी का मान दस है और इंटू are है तो दस आर प्लस ए सी का मान आप देख लीजिए कहाँ है, ए सी, ए सी का मान आठ है तो यहाँ पर आठ हो जाएगा, आठ इंटू are है तो बस आर कर देंगे, एक बटे एक बटे तो दोनों तरफ से हमारा कैंसिल हो जाएगा, आठ छक्के अड़तालीस हो जाएगा इधर, तो अड़तालीस बराबर में छः आर और आठ आर, आठ छः चौदह और दस चौबीस आर हो जाएगा, इधर चौबीस आर हो जाएगा, चौबीस को इधर लाएंगे तो आर बराबर ये अड़तालीस बटे चौबीस हो जाएगा, चौबीस दूना अड़तालीस यानी ये दो आ जाएगा, तो आर बराबर स्टूडेंट आपका दो सेंटीमीटर आ जाता है। आशा करते हैं ये त्रिज्याएं ज्ञात हो गई, तो यही इस प्रश्न में निकालना, तो इस प्रश्न का हल हो जाता है। आशा करते हैं कि आप सभी लोग इस प्रश्न का हल समझ गए होंगे। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट कर सकते हैं।